गुड मॉर्निंग बेटा। मैं आप लोगों का छठवां वीडियो डाल रही हूँ, जो English का है। मैंने आप लोगों को सेकंड लेसन पढ़ाया था वी आर केयरफुल पीपल आज हम लोग इसकी एक्सरसाइज करेंगे। आप लोगों ने वो लेसन पढ़ के देखा होगा। तो चलिए हम लोग इसकी एक्सरसाइज करते हैं आज। टिक द करेक्ट आंसर क्या लिखा है? टिक द करेक्ट आंसर यहाँ आप लोगों को कुछ क्वेश्चन दिए, उसके कुछ ऑप्शन दिए, आपको उसमें टिक लगाना है। सही आंसर पर आपको क्या करना है बेटा? टिक लगाना है। हु इज़ रजत रजत कौन था? आप लोगों ने लेसन पढ़ा होगा तो आपको मालूम होगा रजत कौन थे। तो रजत कौन था? अ पायलट एक पायलट थे। तो रजत क्या होगा? अ पायलट इसका आंसर होगा। Clear who is Rahman Rahman कौन था? तो बस ड्राइवर थे रहमान। तो अ बस ड्राइवर क्लियर और हु इज़ मोहन तो मोहन कौन थे बेटा? अ बस कंडक्टर ठीक है? ये तीनों का क्वेश्चन आपको मालूम है कि रजत एक पायलट थे, रहमान आप लोगों का बस ड्राइवर थे और मोहन कौन थे? अ बस कंडक्टर अ बस कंडक्टर थे। ठीक है, यहाँ तक सबको समझ में आया? ये आपको लेसन से रिलेटेड था। क्वेश्चन नंबर टू है match the following to make sentence write the sentence in your notebook यहाँ आपको मैच करना है, यहाँ सेंटेंस दिए हैं वहाँ आपको मैच करना है। पहले मैं सेंटेंस को पढ़ रही हूँ। The passenger have safe flight the passengers have a safe flight passenger अपने आप को फ़्लाइट में सेफ़ समझते हैं, क्यों समझते हैं? बिकॉज़ इसका आंसर होगा Rajat makes sure that everything works properly क्योंकि जो रजत जो जो पायलट है उसका, वो अपना पूरा काम कैसे करता है बेटा, बहुत प्रॉपरली कर रहा है, इसीलिए पैसेंजर अपने आप को क्या समझते हैं फ़्लाइट में सेफ़ समझते हैं। तो पहले का आंसर क्या होगा? पहले का आंसर होगा ये सी क्या होगा इसका आंसर सी कौन सा आंसर होगा? C the passengers enjoy the flight the passengers enjoy the flight because they are comfortable enjoy करते क्यों एंजॉय करते क्योंकि वो वहाँ पर आराम दे आराम से रहते, इसलिए वो उसको एंजॉय करते। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? दे आर कंफर्टेबल इसका आंसर हो जाएगा डी कौन सा आंसर हो जाएगा इसका? डी थर्ड है आपका the children are safe in the bus children अपने आप को बस में सेफ़ समझते, क्यों समझते हैं आप लोगों को? क्योंकि Rahman drive slowly and carefully जो उनके ड्राइवर रहमान है, वो अपने जो ड्राइव कर रहे हैं, वो बहुत आराम से और धीरे से कर रहे हैं एंड स्लोली धीरे से और केयरफुली कर रहे हैं, इसीलिए the children are safe in the bus तो इसका आंसर हो जाएगा ए कौन सा आंसर हो जाएगा इसका? A Mohan help some children to get in and out of the bus Mohan जो उनका कंडक्टर होता है, बच्चों को उतारने और चढ़ाने में मदद करता है। उससे क्या होता है? दे आर वेरी स्मॉल क्यों मदद करता है? क्योंकि वो बच्चे क्या है? बहुत छोटे हैं। इसका आंसर हो जाएगा F because they are very small fifth आपका the children don't make a noise children हल्ला नहीं करते, शोरगुल नहीं करते। उससे क्या होगा बेटा?
उसका आंसर हो जाएगा they don't want to disturb the driver. Children क्यों नहीं नॉइस करते, शोरगुल नहीं करते? क्योंकि वो ड्राइवर भैया को डिस्टर्ब करना नहीं चाहते। Because they don't want to disturb the driver. इसका आंसर हो जाएगा बी। क्या आंसर हो जाएगा इसका? B. The children wave good bye. Children बच्चों को गुड बाय, चिल्ड्रन ड्राइवर और कंडक्टर भैया को गुड बाय कहते हैं। क्यों गुड बाय कहते हैं? They like Rahman and Mohan, क्योंकि वो उनको पसंद करते हैं। They like Rahman and Mohan. तो ये आपके लेसन से रिलेटेड था ये मैच द कॉलम, ये पूरा सेंटेंस और इधर सेंटेंस, इसको आपको मैच करना था। यहाँ पर मैंने मैच करना बताई हूँ, इसको आप बुक में कर लीजिएगा, कॉपी में मत करिएगा। ये वाले क्वेश्चन को आप लोग जो टिक द करेक्ट आंसर है इसको आप लोग कॉपी में कर लीजिएगा, या आप लोग इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं क्वेश्चन आंसर के रूप में। हु इज रजत, तो Rajat is a bus driver, Rajat is a pilot. Who is Rahman, Rahman is a bus driver. Who is Mohan, Mohan is a bus conductor. ये वाले क्वेश्चन आंसर को आपको कॉपी में करना है, इसको मत करिएगा। क्लियर, इतना समझ में आ गया? अब अगले एक्सरसाइज हम लोग देखते हैं इसकी। Use the word given in the word box, fill in the blanks. यहाँ पर आप लोगों को कुछ वर्ड्स दिए हैं वर्ड बॉक्स में, यहाँ पर बॉक्स में आपको कुछ वर्ड्स दिए हैं, आपको इसे फिलअप करना है। ये भी लेसन से रिलेटेड है आप लोगों का। पहला वर्ड दिया है आप लोगों को पायलट, कौन सा शब्द दिया है ये? पायलट। दूसरा वर्ड दिया है आपको यूनिफॉर्म, कौन सा वर्ड दिया है? यूनिफॉर्म। तीसरा वर्ड दिया है आपको पैसेंजर्स, कौन सा वर्ड दिया है आप लोगों को? पैसेंजर्स। चौथा वर्ड दिया है आपको फ्यूल, कौन सा शब्द दिया है वो? फ्यूल। कौन सा शब्द दिया है आप लोगों को? फ्यूल। पांचवा वर्ड दिया है फ्लाइट। अगला वर्ड दिया है बस कंडक्टर और अगला वर्ड दिया है डिस्टर्ब। ये मैंने आप लोगों को इसलिए बोली थी कि लेसन में जितने भी कठिन वर्ड्स आएंगे आप लोग उसको तैयार करिएगा। मैंने बार बार आप लोगों को बताई थी कि इस लेसन में जितने भी वर्ड्स आएंगे, कठिन वर्ड्स आएंगे, आप लोगों को उसको तैयार करना है। तो आप लोगों ने शायद इसको आप लोगों ने अगर तैयार किया होगा तो आप लोगों को ये वर्ड्स पढ़ते बने होंगे। क्लियर? अब इसका सेंटेंस पढ़ रहे हैं हम लोग। नॉइस इन द बस क्या आएगा? यानी अगर आप लोग बस में शोरगुल करेंगे तो ड्राइवर क्या होंगे बेटा? द ड्राइवर क्या होंगे बेटा? डिस्टर्ब्स। कौन सा शब्द आएगा इसमें? डिस्टर्ब्स। कौन सा शब्द आएगा? डिस्टर्ब। तो पहला वर्ड में noise in the bus disturbs the driver. Clear? The school bus drives wears a, जो स्कूल बस के जो ड्राइवर होते हैं क्या पहनते हैं? यूनिफॉर्म। क्या पहनते हैं? यूनिफॉर्म। तो यहाँ आ जाएगा यूनिफॉर्म। ठीक है, इतना सबको समझ में आ रहा है। थर्ड है स्कूल कंडक्टर, यहाँ कौन सा शब्द आएगा? Conductor looks after the children in the bus. School में बस, स्कूल के जो कंडक्टर होते हैं बस में बच्चों को क्या करते हैं? देखते हैं। तो यहाँ पर कौन सा शब्द आ जाएगा? कंडक्टर। ठीक है, इतनी बात सबको समझ में आई। फोर्थ है आप लोगों का people who travel in a bus, train और एरोप्लेन आर, जो बस में, बस में ट्रेन में ट्रेवल करते हैं उन या एरोप्लेन में ट्रेवल करते हैं उनको क्या बोलते हैं बेटा? तो उनको बोलते हैं पैसेंजर्स। क्या बोलते हैं? पैसेंजर्स। क्या बोलते हैं? पैसेंजर्स।
नेक्स्ट है आप लोगों का अब ब्लैंक फ्लाइज एंड एरोप्लेन कौन फ्लाइज करता है एरोप्लेन को? उसको क्या बोलते हैं? पायलट। क्या बोलते हैं इसको? पायलट। क्या बोलते हैं इसको? पायलट। अगला है without fuel a plane can not fly a bus can not run. बिना फ्यूल के, मैंने बताई थी डीजल या पेट्रोल को फ्यूल बोलते हैं, बिना फ्यूल के आ, ना तो एरोप्लेन चलता है और ना ही बस एरोप्लेन उड़ता है ना बस चलती है। क्लियर? ये दौड़ती है। अगला है a trip in an aeroplane is called a. अगर एरो एरोप्लेन से आप लोग ट्रिप करते हैं, एरोप्लेन में चलते हैं तो उसको क्या बोलते हैं बेटा? फ्लाइट। क्या बोलते हैं बेटा उसको? फ्लाइट। क्या बोलते हैं बेटा उसको? फ्लाइट। यहाँ तक सबको समझ में आ गया? तो ये आप लोगों का हो जाएगा a trip an aeroplane is called flight. क्या बोलते हैं इसको? फ्लाइट। यहाँ तक सबको समझ में आ गया? अब आप लोगों को ये एक्सरसाइज आप लोगों को बुक में ही लिखना है, इसको कॉपी में मत करिएगा, ठीक है। अब है इसके बाद है these words rhyme with each other but are spelled differently, add one more word to each set. आपको यहाँ पर यहाँ पर वर्ड दिए बियर, पियर, टीयर। ये आपको मालूम है कि राइमिंग इनके प्रोनाउंसिएशन एक जैसे हैं, तो आप लोगों को इसका इसका एक और वर्ड आपको इनसे मिलता जुलता हुआ राइमिंग वर्ड लिखना है। तो पहला है बियर, पियर, टीयर। एक शब्द और लिखना है तो उसको ऐड मोर वर्ड, तो एक शब्द और मैं लिख दे रही हूँ W E A R wear, W E A R क्या है? वियर, ठीक है। और उसके बाद अगला शब्द है केयर, स्केयर, स्पेयर, और एक शब्द और लिख देना है तो ये शब्द लिख रही हूँ मैं share, S H A R E share, S H A R E share, ठीक है। तो ये एक दूसरे की क्या है, ये राइमिंग वर्ड ही हो जाएंगे। बियर, पियर, टीयर और वियर, केयर, स्केयर, स्पेयर और ये शेयर। इनके स्पेलिंग अलग अलग है लेकिन इनके प्रोनाउंसिएशन एक जैसे है। क्लियर? यहाँ तक सबको समझ में आया? अगला है what does the people do, what does the people do, how do they help us fill in the blanks using the words given in the word box. अब आप लोगों को आपको बताना है कि वो पीपल क्या करते हैं, यानी जैसे कोई नाई है तो नाई क्या करता है, बाल काटता है, तो उसी के बारे में आप लोगों को बताना है। तो इसी प्रकार से यहाँ बहुत सारे पीपल दिए हैं, वो क्या करते हैं, उनका क्या वर्क होता है, उसके बारे में बताना है। तो आप लोगों को यहाँ पर इनके ब्लैंक्स भरना है। तो जो पहले वर्ड बॉक्स में दिए हैं उसको मैं पढ़ ले रही हूँ। पहला वर्ड दिया है ग्रोन्स। कौन सा शब्द दिया है? ग्रोन। ग्रोन का मतलब होता है बेटा पैदा करना, पैदावार करना। वर्क, वर्क यानी काम करना। रीड्स, रीड्स यानी पढ़ाना। कट्स यानी काटना। टेक केयर यानी ख्याल रखना। कौन सा शब्द है ये? टेक्स केयर। कौन सा शब्द है ये? टेक्स केयर। सर्व, सर्व यानी परोसना। बिल्ड, बिल्ड यानी बनाना। सेल यानी से सेल यानी जो नाविक होते हैं उसको नाव को ढोना जिसको बोलते हैं सेल करना। पुट्स और स्टाइल, स्टाइल मतलब आपको बालों की स्टाइल बनाना बोलते हैं ना, तो उसको बोलते हैं स्टाइल। क्या बोलते हैं इसको? स्टाइल। अब यहाँ पर आप लोगों को फिलअप करना है, फिल करना है।
अब अ हेयर ड्रेसर, कौन सा शब्द है वो? हेयर ड्रेसर। हेयर ड्रेसर का मतलब होता है हेयर की ड्रेसिंग करने वाला, मतलब हेयर बाल बनाने वाला। तो क्या होगा, क्या करता है बाल बनाने वाला? कट्स एंड स्टाइल हेयर, बालों को काटता है और स्टाइल बनाता है, बालों की स्टाइल बनाता है। तो क्या आ जाएगा? कट्स एंड स्टाइल, क्या शब्द हो जाएगा? Cuts and styles hair. Clear, यहाँ तक सबको समझ में आया? सेकंड है अ फार्मर। फार्मर क्या करता है? Blank the rice wheat dal and vegetables we eat. Grown, grown का मतलब करता है पैदा करना। ग्रोन का मतलब क्या होता है? पैदा करना। तो a farmers grows the rice wheat dal and vegetables we eat. Clear. Third है बिल्डर्स। बिल्डर क्या बनाता है? The homes we live. Build, build मतलब बनाना मैंने बताया था। द बिल्डर्स बिल्ड, कौन सा शब्द आ जाएगा इसमें? Build, B U I L D, build. समझ में आ गया सबको? अगला है sailor blank in ship and to different countries. Sailor क्या करता है बेटा? सेलर सेल करता है ना, जो अब शिप होता है शिप को चलाना उसको बोलते हैं सेल करना, उसको क्या बोलते हैं बेटा? Sail, S A I L, sail. तो सेल, सेलर वर्क आ जाएगा in ship and sail in different countries. Sailor work आ जाएगा यहाँ, डब्ल्यू ओ आर के वर्क यानी काम करना, work in ship and sail, sail यानी इधर से उधर ले जाना, सेल टू डिफरेंट कंट्रीज, और एक स्थान से दूसरे स्थान तक क्या करता है, एक कंट्री से दूसरे कंट्रीज तक ले जाता है। और sailor works, work in ship and sail to different countries. ठीक है, समझ में आया? यहाँ पर क्या आ जाएगा? वर्क, और यहाँ पर क्या आ जाएगा? Sail, S A I L, sail. उसके बाद है अ, स्पियर्ड, क्या शब्द है ये? स्पियर्ड टू ऑफ शिप, क्या करता है? स्पियर्ड का मतलब होता है बेटा जो शिप को, अ, देख रेख करते हैं उसको बोलते हैं स्पियर्ड। क्या बोलते हैं इसको? स्पियर्ड या शेफर्ड बोलते हैं। स्पियर्ड नहीं बोलते, शेफर्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? शेफर्ड। और शेफर्ड टेक केयर, क्या शब्द पढ़ी इसको मैंने? शेफर्ड। क्या पढ़ते हैं? शेफर्ड। तो शेफर्ड शिप की क्या करते हैं? देख रेख करते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं? टेक्स केयर। क्या बोलते हैं उसको? टेक्स केयर। क्या बोलते हैं उसको? टेक्स केयर। समझ में आ गई? और shepherd takes care of sheep, क्या पढ़ी मैंने इसको? स्पियर्ड नहीं पढ़ते, इसको क्या बोलते हैं? शेफर्ड। कौन सा शब्द है ये? शेफर्ड। फिर है वेटर्स, क्या है? Waiters blank us food in the restaurant. Restaurant में वेटर हमको क्या करते हैं? सर्व। सर्व यानी परोसना, S E R V serve यानी परोसना। Waiter serve us food in restaurant. Clear, यहाँ तक सबको समझ में आ गया? उसके बाद है a fire fighter out fires in buildings and houses. A fire fighter puts out, क्या हो जाएगा यहाँ पर? कौन सा शब्द आ जाएगा? पुट्स आउट। कौन सा शब्द आ जाएगा? पुट्स आउट। फिर है a news reader. A news reader read the news on the radio and TV. News reader क्या करते हैं? न्यूज़ रीडर का मतलब होता है जो आप लोगों को देखेंगे टीवी में रेडियो में न्यूज़ बताते हैं, तो वो क्या करते हैं, न्यूज़ को क्या करते हैं, पढ़ते हैं ना, तो उसको बोलते हैं न्यूज़ रीडर। तो a news reader read the news on the radio and TV. यहाँ तक सबको समझ में आ गया? तो ये आप लोगों को बुक में इसको कंप्लीट कर लेना है। क्लियर? चलिए, तो ये यहाँ तक आपकी एक्सरसाइज हो गई। अगली एक्सरसाइज हम लोग देखते हैं।
Use the use two nouns to make one noun. Use the word given in the word box. The first one has been done for you. अब यहाँ पर आप लोगों को वर्ड दिए हैं day, fly, room, bag, paste, shed, bell और brush. Clear? Press it if you want to get into the house. आपको बोल रहा है कि आप लोग जब किसी घर में घर में जाना चाहते हैं तो पहले सबसे पहले क्या प्रेस करते हैं, क्या दबाते हैं? तो लिखा है डोर बेल। डोर बेल का मतलब होता है जो घंटी होती है उसको बोलते हैं ना डोर बेल। तो आप लोग किसको प्रेस करते हैं? डोर बेल को प्रेस करते हैं। ठीक है, इतनी बात सबको समझ में आई? तो क्या हो जाएगा ये डोर प्लस बेल, क्या हो जाएगा? Door bell. सेकंड चीज़ है a tiny insect with colourful wings. ऐसा छोटा वाला जीव जो बहुत कलरफुल विंग्स होते हैं, जिनके कलरफुल पंख होते हैं, उसको क्या बोलते हैं बेटा? बटर। और बटर के साथ क्या लगाएगा यहाँ पर? फ्लाई। क्या हो जाएगा? बटरफ्लाई। बटरफ्लाई का मतलब आप लोग जानते हैं तितली। बटरफ्लाई मतलब क्या होता है? तितली। ये हो जाएगा बटरफ्लाई। ठीक है। और tiny insect with colourful wings, ऐसा इंसेक्ट जिसके कलरफुल विंग्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं बेटा? Butterfly. Somethings you you use every morning and every night. आप लोग रात को और सुबह सब उठते हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं बेटा? टूथब्रश। क्या करते हैं? टूथब्रश। और टूथब्रश में क्या लगाते हैं बेटा? टूथ पेस्ट। क्या हो जाता है? टूथ पेस्ट। तो यहाँ पर कौन सा शब्द आ जाएगा पहले? ये टूथब्रश। ब्रश की स्पेलिंग क्या हो जाएगी? B R U S H, brush. Brush की स्पेलिंग क्या है? B R U S H, brush. तो ये हो जाएगा टूथ ब्रश। कौन सा शब्द हो जाएगा ये? टूथ ब्रश। कौन सा शब्द हो जाएगा? टूथ ब्रश। समझ में आ गया सबको? अगला है mom carries this to work and to the market. Mom carries this to work and to the market. Mummy क्या लाती है? काय में सामान लाती है? Carries this work and to the market. Mummy क्या लाती है? काय में सामान लाती है? तो ये हो जाएगा हैंड। हैंड के साथ क्या लगेगा बेटा? बैग। मम्मी जो हाथ में जो बैग रखती है तो उसको क्या बोलते हैं? हैंड बैग। क्या बोलते हैं उसको? हैंड बैग। क्या शब्द होगा ये? हैंड बैग। ठीक है, इतनी बात सबको समझ में आ गई। Something you must put on the number. Something you must put on the number. आपको बोल रहा है कि जो थर्ड नंबर पे आप लोग ने जो यूज़ किया टूथब्रश पर क्या लगाते हैं बेटा? ये आपको एक शब्द दिया यहाँ पर पेस्ट, तो क्या लगाते हैं उस पर? पेस्ट। तो क्या हो जाएगा? Tooth paste, P A S T E paste. तो ये हो जाएगा टूथ पेस्ट। कौन सा हो जाएगा ये शब्द? टूथ पेस्ट। यानी आप टूथब्रश पर पेस्ट लगाते हो ना, तो उसको बोलते हैं टूथ पेस्ट। टूथब्रश और उस पर क्या लगाते हैं? Tooth paste. A room for cows at a farm, उसको क्या बोलते हैं? काउ रूम। क्या बोलेंगे उसको? काउ रूम। क्या बोलेंगे उसको? Cow room. A room for cows at a farm, जो जिस रूम में काउ को रखते हैं उसको फार्म में, जिस रूम, जिस फार्म, फार्म में जिस रूम में काउ को रखते हैं उसको क्या बोलते हैं? काउ शेड। क्या बोलते हैं बेटा उसको? Cow shed, S H E D shed. गाय का घर को क्या बोलते हैं? Cow shed, S H E D shed. It's a holiday.
आपका छुट्टी का दिन कौन सा कहलाता है? संडे। क्या कौन सा डे कहलाता है? संडे। तो ये हो जाएगा संडे। क्या हो जाएगा ये? संडे। वेयर यू स्टडी, आप कहाँ पर पढ़ते हो? तो क्लास, क्लास के साथ क्या आ जाएगा? रूम। तो ये हो जाएगा क्लास रूम। क्या हो जाएगा बेटा? Class room. C L A W S class, और ये हो जाएगा रूम। आप लोगों को ये सब समझ में आ रहा है। यहाँ पर दो शब्द मिलकर के क्या एक नया शब्द बन गया है, door plus bell door bell, butter plus fly butterfly, tooth plus brush tooth brush, hand plus bag hand bag, toothpaste, फिर उसे काउ शेड, फिर संडे एंड क्लासरूम। तो आप लोगों को ये सब चीज़ अपनी कॉपी में नहीं लिखना है अभी, इसको मैं जो चीज़ बताऊंगी उसी को कॉपी में लिखना है इसको, लेकिन बुक में आप लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो आज बस इतना ही, अगले वीडियोज़ में अगला चैप्टर, अगला आप लोगों की एक्सरसाइज कराऊंगी, ठीक है। धन्यवाद।